कि दोस्तों मैं दुर्गे स्वागत करता हूँ अब सभी को अपने वीटुब चैनल में दोस्तों आज जो है हम आए हैं गाची और किसली आए हैं या सब को तो बेनर देखके पता चली गया होगा आज हम आए हैं तारकुल खाने के लिए तारकुल यानि तार का जो फल होता है अगर मेरे दढ़ तो सब तारकुल निक करता है आप लोग क्या कहते हैं पता नहीं वहीं आज खाने के लिए आए हैं आप लोग वीडियो में बने रही है अब हम पूरा दिखाते हैं कि किस तरह से मेरे फ्रेंड्स लोग इंगार्च प्र चर रहा है कि दिखाते हैं चलते हैं गाच के पास अभी पेर के पास अब देख सकते हैं यही पेर है यहां पूरा तारुकल अभी बिखरा हुआ हुआ है देख सकते हैं आप लोग अब इसको में ले जाके एक अठा करेंगे एक जगह उसके बाद वहां सब मिलके खाएंगे अब देख सकते हैं इसको हम इकठा करने के लिए जा रहे हैं हम इस जगह पर इकठा यहां पर कर रहे हैं जब इकठा हो जाएगा पूरे तब सब मिलके यहां पर इसको खाएंगे अब देख सकते हैं यहां पर अभी कठा हो गया है सभी अब जो है यहां पर सब टेस्ट कर रहा है कि इसमें भी जो है एक खिजा होता है थोड़ा ज्यादा यह बरा हो जाता दो जुआ जाता उसको खाने से पेट में दर्द बगएरा होने लगता है कि अब तब यहां देख सकते हैं दो तिन बंदा जो है पहले चेक कर रहा है कैसा है ज़िए एक बंदे कितना अनाम दे रहा है है इधर देख यह सार इधर जोई कट रहा है इस वह ठता है हुआ है हुआ है ज़आ है कि इस एक फल में जो है तीन पीस होता है खाने वाला पर इसको उपर से काटा जाता है उसके बाद जो है किसी चाकू या फिर हस्वय की मदद से इसको इस परकार से निकाला जाता है उसके बाद खाया जाता है इसको आप अलग-अलग परकार से काट सकते हैं यह तो है अपना-पना काटने का अलग-अलग जरिया होता है से लरका जो है इस तरह से काट रहा है और आप अएक ओर दिखा रहे है जो सबसे आजान है आप उस तरीका से भी काट सकते हैं इस परकार से भी आप काट सकते हैं सिंपल है इसको इस तरह से अगर आप काटेंगे तो नीचे में आप कुछ रख लेजिए नहीं तो फल गंदा हो सकता है आप देख सकते हैं तो इसको जो है नीचे में कुछ रख लेने से गंदा नहीं हो होगा इसके बाद जो है इसको अराम से काटिए और इसको भी जहाए किसे चाकू या फिर अस्वे की मदल से आप निकाल सकते हैं या फिर हाथ से भी आप निकाल सकते हैं इस तरह से इसको अराम से निकाल सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं इस फल का आनंद ले रहे हैं मेरा जितना भी फ्रेंड्स लोग हैं वो सब इसको खाने के लिए भी जो है एक अलग ही जज़बा होता है उतना तो कोई नहीं खाया है अब है कि एया दो टिन पीष सब खाया पर मेरा जो एक फ्रेंड है वे थोड़ा भूभ सकते हैं कि यह अप 10-15 पीशा भी सैटना प्रेम से को काट रहा है इस प्फल को दोस्तों आज तक इस वीडियो में इतना ही हम फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक किजिए इसी तरह वीडियो देखने के लिए आप मैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं योगे अपने चैनल पर इसी तरह क वीडियो डालते रहते हैं